Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और बहुत ही शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। और क्या गजब का वीक देखने को मिला है। इंट्राडे भी मार्केट में आज काफी शार्प गैप डाउन ओपनिंग हुई और उसके बाद लेवल और सुपर ट्रेंड ने मैजिकली वर्क किया, वहां से अच्छे ट्रेड जनरेट हुए। गैप डाउन ओपनिंग के बाद कोई बहुत ज्यादा ट्रेंड नहीं था मार्केट में, लेकिन फिर भी आप डिसेंट ट्रेड बना सकते थे। एग्जैक्टली टॉप से आपको ट्रेड्स मिले हैं निफ्टी में। क्या वो ट्रेड्स थे वो भी डिस्कस करेंगे। लेकिन इस पूरे वीक में हुआ क्या है, वीक में स्टार्टिंग में हमने एक बहुत गजब की रैली देखी, एक टॉप लगा मार्केट में और फिर वहां से मेजर फॉल देखने को मिला। 17,800 वो मैजिकल लेवल था जो हमने आपको बताया था और पूरे वीक का टॉप भी वही था और वहां से रिवर्सल भी देखने को मिला है। इस वीडियो में डिटेल निफ्टी का एनालिसिस होने वाला है, डिटेल में इंट्राडे मार्केट भी डिस्कस करेंगे, मंडे का क्या सेटअप है वो भी जानेंगे एंड कुछ न्यू इंटरेस्टिंग रिसर्च भी है। आज मैंने टेलीग्राम पे आपके साथ बैंक निफ्टी के ट्रेंड लाइन और बैंक निफ्टी की रिसर्च शेयर की थी। इस वीडियो में ऐसी ही ट्रेंड लाइन आपके साथ निफ्टी की भी शेयर करूंगा और मंडी के लिए सेटअप तो जानेंगे, लेकिन पोजिशनली ब्रॉडर आउटलुक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। होप आपको ये समझ आ गया होगा अगर आपने हमारी वीकेंड वाली वीडियो देखी होगी। पूरा ट्रेंड हमने आपको ऑलरेडी बता दिया था। एक बार मैं आपको दिखाई देता हूं कि लास्ट वीक हमने क्या डिस्कस किया था। देखिए आप एक बार क्या एक्सपेक्टेड है। बाउंस आ रहा है, बाउंस कहां तक आ सकता है, मैक्सिमम 17,800 लेवल तक। यहां तक आ जाए अच्छी चीज है, ये आपको एक न्यू ट्रेड देगा। यहां से आपको रिवर्सल के लिए ट्रेड बनाना है, फॉल कैच करना है, ठीक है। 17,800 से मार्केट में दोबारा रिवर्सल आ सकता है, मेजर रेजिस्टेंस लेवल है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल आपको वॉच आउट करना है। 17,800 तक आ जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहां से दोबारा फॉल कैच करना है आपको। और फॉल में टारगेट्स क्या होंगे, पहला 17,600, उसके बाद 17,400। तो होप आपने हमारे एनालिसिस और रिसर्च का मैजिक देखा होगा, लेवल्स का मैजिक देखा होगा। एग्जैक्टली मार्केट ने वही किया जो हमने आपके साथ डिस्कस किया था। 17,800 तक रैली आएगी, 17,800, और वहां से रिवर्सल कैच करना है, पुट्स में एंट्री करनी है, यही डिस्कस किया था ना। हुआ क्या इस पूरे वीक, और हुआ क्या इस पूरे वीक, पूरे वीक का टॉप 17,799.95, ये पूरे वीक का टॉप लेवल है। और वहीं से क्या मेजर फॉल देखने को मिला है। टारगेट्स क्या दिए थे फॉल में, 17,600 और 17,400, दोनों ही टारगेट्स भी आ चुके हैं। इतना बड़ा फॉल हम कैच कर चुके हैं। तो सिमिलर एनालिसिस इस वीडियो में आपको नेक्स्ट वीक के लिए मिलेगा और मंडे के लिए भी मिलने वाला है। लेकिन सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दे अगर आपको हमारी एफर्ट्स अच्छी लगती हो। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। पहले इंट्राडे क्या हुआ वो देख लेते हैं। मार्केट में आज गजब की गैप डाउन ओपनिंग हुई, ठीक है। जोन जहां तक हमने लेवल डिस्कस किए थे 17,410 से 430, मॉर्निंग में ही ब्रेक हो जाता है कंफर्मेशन के साथ क्लियरली। और एक चीज़ हमेशा आपको बताता हूँ, लेवल्स मार्क रखो, क्योंकि कभी भी कोई बड़ी गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है ना, तो आपके पास ऑलरेडी लेवल मार्क रहेंगे, तो आपको पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि इसके बाद लेवल क्या है। इसके बाद डायरेक्टली लेवल था 17,350, ठीक है। वो भी काइंड ऑफ कोशिश ज़रूर की है ब्रेकडाउन की, लेकिन ब्रेकडाउन नहीं मिला है। क्यों नहीं मिला है? देखो यहाँ कैंडल लेवल के बिलो तो क्लोज हुई है, लेकिन कंफर्मेशन कैंडल कभी लेवल से स्टार्ट नहीं हो सकती, ये मैंने आपको समझाया और वही हुआ है। और यहाँ पे एक न्यू ट्रेंड लाइन भी है, उस ट्रेंड लाइन के सपोर्ट से भी बाउंस आया है, इसीलिए मार्केट में हमें बाउंस देखने को मिला। तो अभी तक सेटअप के अकॉर्डिंग कोई ट्रेड नहीं मिला है, लेकिन ट्रेड रियल में कहाँ मिलता है? ट्रेड आपको मिलता है यहाँ पे। अब ये जोन ब्रेक हो चुका है, lower side clear cut break हुआ है, तो अब ये वर्क करेगा एज अ रेजिस्टेंस का। ये जो बाउंस आया था ना, ये आपको पुट्स में एंट्री देने के लिए आया था, यहाँ आप पुट्स में एंट्री कर सकते थे। क्यों? लेवल तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ सुपर ट्रेंड की रेजिस्टेंस भी थी और उसी रेजिस्टेंस से आप ये फॉल कैच कर सकते थे। देखो बहुत बड़ा मूव नहीं है, क्योंकि मॉर्निंग के मूव के बाद मार्केट रेंज में थी, लेकिन फिर भी एग्जैक्टली टॉप से आपको दो बार फॉल देखने को मिला, एक बार यहाँ पे और सेकंड टाइम यहाँ पे, बिल्कुल 17,430 से। तो आप ये ट्रेड ज़रूर बना सकते थे, आपने कुछ ना कुछ प्रॉफिट ज़रूर बनाया होगा इंट्राडे में। ऑलरेडी पुट्स कैरी कर रहे थे तो जैकपॉट प्रॉफिट मिला होगा, लेकिन इंट्राडे में भी आप कुछ ना कुछ प्रॉफिट ज़रूर बना सकते थे इन लेवल्स और सेटअप को यूज़ करके। अब ये तो इंट्राडे मार्केट थी, आगे क्या? लास्ट वीक तो बता दिया था 17,800 आएंगे, वहां से फॉल आएगा, लेकिन अब तो वो बहुत दूर है। और लोअर साइड जो 17,400 तक टारगेट डिस्कस किए थे वो टारगेट्स भी आ चुके हैं। तो अब नेक्स्ट वीक का क्या सेटअप होगा पहले वो जानते हैं, फिर इंट्राडे मंडे के सेटअप के ऊपर आएंगे और एक और जो न्यू ट्रेंड लाइन बता रहा हूँ वो भी आपके साथ शेयर करूंगा और ऑप्शन चेन को भी स्टडी करेंगे। पहले पोजिशनली देखते हैं। होप ये चार्ट तो आपको याद ही होगा, अभी मैंने आपको दिखा भी दिया और लास्ट वीकेंड यही डिस्कस किया था। यहाँ पे थे हम जब हमारी लास्ट वीकेंड हमने वीडियो बनाई थी, क्लोजिंग आई थी। यहाँ से हम आएंगे 17,800, पहली चीज रैली आएगी कहाँ तक, 17,800 तक, ये बताया था। और फिर वहां से रिवर्सल कैच करना है और आपको पुट्स में एंट्री करनी है। बहुत सिंपली ये बताया था, टारगेट्स बताए थे 17,600 और 17,400, दोनों ही टारगेट्स भी आ गए और 17,400 को मार्केट ने क्लोजिंग बेसिस पे होल्ड भी कर लिया है। सो, इससे परफेक्ट सेटअप आपको और क्या चाहिए आप मुझे बताओ, इससे ज़्यादा परफेक्शन पॉसिबल ही नहीं है। तो इतने परफेक्ट एनालिसिस के लिए लाइक कर दिया करो यार। चलो ये तो बात होगी लास्ट वीक की, मैजिक देख लिया, लेकिन ये मैजिक आगे भी तो कंटिन्यू करना है। तो नेक्स्ट वीक क्या एक्सपेक्टेड है, क्या लेवल्स है, क्या ट्रेड्स बन सकते हैं वो जानते हैं। देखो इमीडिएट जो पहला सपोर्ट है वो 17,400 ही है, जो अभी मार्केट ने आज होल्ड कर लिया क्लोजिंग बेसिस पे। लोअर साइड हमारा टारगेट भी यहीं तक था जो अभी हमने वीडियो में डिस्कशन की, और आज मार्केट ने इसे होल्ड कर लिया। तो अब नेक्स्ट वीक फर्दर फॉल के लिए यही ट्रेंड लेवल डिसाइड करेगा। इसको अगर हम फिर से ब्रेक करते हैं तो मार्केट हमें 17200 तक आती हुई दिखेगी इस बार। अगर हम 17400 को ब्रेक करेंगे तब ये मूव आएगा, ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब डायरेक्टली बेयरिश नहीं होना है, अभी तक तो डायरेक्टली टॉप पे एंट्री मिली थी, वो बहुत अच्छा ट्रेड था, लेकिन अब 17400 देखना है। होल्ड कर रही है मार्केट, दोबारा बाउंस करेंगे। और अपसाइड देखो 17600 रेजिस्टेंस है और मैक्सिमम 17800। दोबारा से बता रहा हूं, 17800 मिल जाए मार्केट तो फिर से आप नेक्स्ट वीक भी पुट्स में एंट्री कर सकते हैं। यहां से फिर से रिवर्सल एक्सपेक्टेड है, अगर ये बाउंस आया तो ये फिर से मूव हमें देखने को मिलेगा। तो ये है लेवल्स। पहली चीज़ 17400 बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्केट इसे होल्ड करती है तो दोबारा बाउंसेस आ सकते हैं क्योंकि मेजर रेजिस्टेंस अभी दूर है, ऑलमोस्ट 400 पॉइंट्स दूर है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। 17400 पे मार्केट कैसे रिएक्ट कर रही है वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बिलो फर्दर फॉल देखने को मिलेगा और क्लोजिंग बेसिस पे ये लेवल ब्रेक होना चाहिए, तब ये फर्दर लेवल्स आएंगे, ठीक है। अपसाइड बाउंस आता है तो पहला रेजिस्टेंस 17600 लेवल होगा, ठीक है। वो ब्रेक हुआ तो फिर 17800 और 17800 पे क्या करना है, जिन लोगों ने ट्रस्ट करके यहाँ से पुट्स में एंट्री की उन्हें जैकपॉट प्रॉफिट मिला है। तो ये है positional view point, hope clear होगा। अब इंट्राडे मंडे क्या करना है वो जान लेते हैं। आ जाते हैं हमारे intraday five minute time frame पे। अब देखो मंडे की ट्रेड्स तो मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन जो मैं आपको बता रहा था एक ट्रेंड लाइन आपके साथ शेयर करनी है वो मैं दिखा देता हूं पहले, ठीक है। फिर एग्जैक्टली मंडे के ट्रेड्स की बात करेंगे। ये देखो ट्रेंड लाइन दिख रही है, कहां से बनी है ट्रेंड लाइन पहले वो देख लो। निफ्टी का जो लाइफ टाइम टॉप बना है ना वो पहला पॉइंट है ट्रेंड लाइन का। उसके बाद एक बहुत डिसेंट फॉल आया था, फिर जो सेकंड टाइम बाउंस आया था वो भी ट्रेंड लाइन का लेवल है। उसके बाद एक बहुत मेजर फॉल फिर से देखा इस रेजिस्टेंस से। अब यहां पे देखो क्या हो रहा है, ये दो लेवल्स पता लग गए, जो पहले टॉप बने थे उनको कनेक्ट करना है। उसके बाद मैं जूम कर देता हूं ताकि आपको बेटर समझ आ सके। उसके बाद एक बार मार्केट इस लेवल के अबव गई थी, थोड़ा टाइम मार्केट ने इस लेवल को होल्ड भी किया था, लेकिन फाइनली जैसे ही ये ट्रेंड लाइन दोबारा ब्रेक हुई कंफर्मेशन के साथ तो फिर एक मेजर फॉल देखने को मिला, ठीक है। फिर बाउंस आया तो फिर मार्केट ने ट्रेंड लाइन पे रेजिस्टेंस फेस की, फिर वहां से फॉल देखने को मिला। और उसके बाद यहां पे भी आप देख सकते हो ट्रेंड लाइन पे मार्केट ने फिर रेजिस्टेंस फेस की है, अभी तक तो हमें सारे रेजिस्टेंस के लेवल दिख रहे थे ट्रेंड लाइन पे, लेकिन सिर्फ रेजिस्टेंस नहीं, इस ट्रेंड लाइन ने एज अ सपोर्ट का भी वर्क किया। फाइनली यहाँ पे हमने ट्रेंड लाइन को दोबारा ब्रेक किया अपसाइड, और ये ट्रेंड लाइन वर्क करती है एज अ सपोर्ट का, एज अ सपोर्ट का, एज अ सपोर्ट का, और क्या गजब की रैली देखने को मिलती है। अभी रिसेंटली हमने 18100 टेस्ट किया था, याद होगा आपको, वो बाउंस भी इसी ट्रेंड लाइन से आया था, ठीक है। फिर फॉल में दोबारा ट्रेंड लाइन को मार्केट होल्ड करती है। देखो यहाँ तक कितना इजी फॉल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉल है, लेकिन ट्रेंड लाइन पे आके मार्केट रुक जाती है, दिख रहा है आपको। फिर डिप आता है। इस वीक क्या हुआ, ये एक गजब की रैली देखी हमने, लेकिन रैली स्टार्ट कहाँ से हुई थी, इसका लोएस्ट पॉइंट कहाँ था, इसी ट्रेंड लाइन पे, ठीक है। वहां से फिर से बाउंस देखा है, और आज का जो डे लो बना था वो भी ट्रेंड लाइन पे ही बना है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, almost eight to ten times already trend line test हो चुकी है और वर्क कर चुकी है इस मार्केट में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ये क्या बता रही है ट्रेंड लाइन, ये बता रही है अभी ट्रेंड लाइन मार्केट में सपोर्ट, अपने सपोर्ट को टेस्ट कर रही है मार्केट अभी, ठीक है। एंड सपोर्ट से जनरली क्या आते हैं, बाउंसेस। तो अब इसका लेवल आ रहा है ट्रेंड लाइन का ऑलमोस्ट 17,300। तो ट्रेंड लाइन हमें ये बता रही है कि 17,300 के बिलो जब क्लोज होगी ना मार्केट, और ये टाइम फ्रेम कौन सा है वो भी बता देता हूँ, ये है 30 मिनट्स का टाइम फ्रेम। तो अगर 17,300 के बिलो मार्केट 30 मिनट्स रहती है तो फिर से एक फॉल देखने को मिलेगा 150 टू 200 पॉइंट्स का, ठीक है। तो पहली चीज, अभी ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट बता रही है। देखो सपोर्ट कहां कहां से मिल रहा है, 17,400 ऑलरेडी एक सपोर्ट है, उसके बाद यहां ट्रेंड लाइन पे भी एक सपोर्ट आ रहा है 17,300 का, और ये ट्रेंड लाइन वर्क कर रही है। आज भी मार्केट ने प्रूव किया है, आज के पूरे दिन का डे लो भी इसी ट्रेंड लाइन पे लगा है, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स है नेक्स्ट वीक के लिए, 17,400 वन डे टाइम फ्रेम में। देखो टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ब्रेक कब होगा, जब मार्केट क्लोज इसके बिलो होगी, पूरे दिन की क्लोजिंग इसके बिलो आएगी। और सेकंड मेजर सपोर्ट है 17,300, ये है 30 मिनट्स टाइम फ्रेम में। और ये ब्रेक कब होगा, जब 30 मिनट्स मार्केट इसके बिलो क्लोज होगी, ठीक है। तो टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट है। 5 मिनट टाइम फ्रेम अलग तरीके से वर्क करता है, वन डे टाइम फ्रेम अलग तरीके से, एंड 30 मिनट अलग तरीके से। तो ये चार्ट है 30 मिनट्स का, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और गजब से मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन पे वर्क किया है, आप देख ही सकते हैं। एक बार मैं फिर से जूम आउट करके पॉइंट्स मार्क कर देता हूँ कि कहीं आपको थोड़ा बहुत डाउट लगे। देखो किन पॉइंट्स को कनेक्ट करना है। ये पहला पॉइंट, सेकंड पॉइंट, यहाँ पे काफ़ी टाइम मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे एज अ रेजिस्टेंस का, यहाँ पे एज अ रेजिस्टेंस का, यहाँ फिर trend line as a support का वर्क कर रही है।
उसके बाद फिर मेजर फॉल के बाद फिर मार्केट ट्रेंड लाइन पे थोड़ा टाइम रुक जाती है और ब्रेकडाउन के बाद फिर ट्रेंड लाइन यहाँ एज अ रेजिस्टेंस का वर्क करती है, डिप आता है और उसके बाद जो लास्ट वीक एक बड़ी रैली आई थी और मंडे जो रैली आई थी वो रैली स्टार्ट हुई थी इसी ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के बाद, ठीक है। यहाँ से एग्जैक्टली ये रैली आई और आज भी फिर से हमने इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट किया। आज का जो पूरा दिन का डे लो बना है निफ्टी में वो इसी ट्रेंड लाइन पे बना है। तो आप देख सकते हैं आपके सामने है, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है और बहुत गजब से वर्क किया पास्ट में और लाइफ टाइम टॉप भी इसी ट्रेंड लाइन पे लगा है निफ्टी का। तो इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, मार्क जरूर कर ले थर्टी मिनट्स टाइम फ्रेम पे। और इसके अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट लेवल आ रहा है वो ऑलरेडी मैंने आपको शेयर कर दिया। ये बात हो गई निफ्टी की थर्टी मिनट पे, जो हमें काइंड ऑफ एक बड़े टाइम फ्रेम का ही लेवल बता रही है। लेकिन इंट्राडे हम ट्रेड्स करते हैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे, तो एग्जैक्टली अब मंडे के क्या ट्रेड्स है ना वो और देख लेते हैं। चलिए आ जाते हैं हमारे फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे निफ्टी के। इमीडिएट रेजिस्टेंस 17410 से 430 का जोन है। आज भी पूरा दिन मार्केट ने ब्रेकडाउन के बाद इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस की। तो अगर 17430 का अपसाइड ब्रेकआउट मिलता है मंडे तो आप कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं। टारगेट होगा हमारा लेवल 17500। और एक चीज़ और कंफर्म कर दूं, हम डेली न्यू लेवल्स नहीं बताते हैं। ऐसा नहीं कि आज मार्केट ने मल्टीपल टाइम 17430 पे रेजिस्टेंस फेस कर ली तो हम आपको ये लेवल बता रहे हैं, नहीं, ये level already more than six month से हम आपको बता रहे हैं। हम लेवल चेंज नहीं करते हैं, ये ऑलरेडी मार्क है लेवल और मार्केट उन लेवल्स पे बार बार वर्क करती है, ठीक है। तो ये सेम लेवल से हम कोई लेवल्स चेंज नहीं कर रहे हैं। 17430 का ब्रेकआउट मिलता है, नेक्स्ट रेजिस्टेंस 17500 और इसके बाद डायरेक्टली 17600। अगर 17500 का भी ब्रेकआउट मिल जाए मान लो, तो भी आप एक न्यू कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं और उसमें टारगेट होगा 17,600। गजब का टारगेट, क्योंकि डायरेक्टली 100 पॉइंट्स पे लेवल है फिर, ठीक है। ये है अपसाइड कॉल का ट्रेड। पुट का ट्रेड कैसे बनेगा देखो, पुट का ट्रेड बनेगा 17410 के बिलो। अगर 17410 को हम लोअर साइड ब्रेक कर देते कंफर्मेशन के साथ तो आप पुट्स में एंट्री कर सकते हैं। टारगेट होगा 17350 और 17300 लेवल। दो ट्रेंडिंग ट्रेड्स है अभी, बहुत क्लियर, कोई रिवर्सल का ट्रेड हम नहीं ले रहे हैं, दो ट्रेंडिंग ट्रेड्स हैं। ट्रेड डिसाइड कौन कर रहा है? हमारा जोन। हमारा जोन है 17410 से 17430। 430 के अबव ब्रेकआउट मिले तो कॉल्स में एंट्री, इसके अबव है मार्केट तो पॉजिटिव है। 410 के बिलो नेगेटिव मार्केट और फॉल एक्सपेक्टेड है और पुट्स में एंट्री करनी है। बहुत सिंपल सेटअप। टारगेट्स ऑलरेडी मैंने आपको दे दिया है। सिंपली क्या करना है देखो, रिसर्च में सब कुछ बता रहे हैं, ट्रस्ट करके फॉलो कर लो, इतना ही आपका काम है। निफ्टी की चार्ट्स पे बात होगी, ऑप्शन चेन क्या बता रही है ना वो भी देख लेते हैं, क्योंकि ऑप्शन डाटा में कुछ इंटरेस्टिंग दिख रहा है। देखो ऑप्शन डाटा में क्या दिख रहा है, 17400 पे दोनों साइड पोजीशंस बन रही है।
कॉल राइटर भी पोजीशन बना रहे हैं, पुट राइटर भी पोजीशन बना रहे हैं। इंट्राडे में दोनों साइड देखो, one lakh twenty one thousand हुआ पुट साइड ऐड हुआ है, one lakh thirty one thousand call side add हुआ है। तो दोनों यहाँ पे पोजीशंस बना रहे हैं। एंड अब मंडे यही लेवल मार्केट का ट्रेंड डिसाइड करेगा। जो मैंने आपको पोजिशनली बताया है ना कि फर्दर बेरिश मार्केट तभी होगी जब सेवनटीन फोर हंड्रेड ब्रेक होगा क्लोजिंग बेसिस पे। ऑप्शन चेन भी सेम चीज़ बता रही है, क्योंकि कोई ना कोई तो गिव अप करेगा, या तो कॉल राइटर या पुट राइटर्स, ठीक है। अब कौन गिव अप करेगा वही मार्केट का ट्रेंड डिसाइड करेगा। अभी ना यहाँ पे सपोर्ट है ना यहाँ पे रेजिस्टेंस है एज पर ऑप्शन चेन। बहुत गजब का हुआ ये दोनों side. Option chain immediate trade नहीं बता रही है, लेकिन ये जरूर बता रही है कि कौन सा लेवल ट्रेड डिसाइड करेगा, और वो लेवल है सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। अभी मेजर सपोर्ट नहीं है, स्लाइटली सपोर्ट है यहाँ पे, लेकिन वो बहुत ईजिली ब्रेक हो सकता है, कोई मेजर लेवल हम उसे नहीं कह सकते। रेजिस्टेंस कहाँ है क्लियर कट? रेजिस्टेंस है सेवनटीन फाइव हंड्रेड पे, जो हमने बात की कि अगर रैली आती है तो ये हमारा पहला टारगेट भी होने वाला है। यहाँ पे क्लियर रेजिस्टेंस है टू लैख एट थाउजेंड हुआ ये कॉल साइड, पुट साइड फिफ्टी एट थाउजेंड, तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हुआ का गैप मिल जाता है, जो बहुत बड़ा नंबर है, इसलिए रेजिस्टेंस क्लियर है सेवनटीन फाइव हंड्रेड। इसीलिए निफ्टी में पहली बार आपको यहाँ पे एग्जिट होना है, और अगर इसका ब्रेकआउट मिलेगा तो बड़ी रैली आएगी, तो रैली आएगी डायरेक्टली सेवनटीन सिक्स हंड्रेड तक, जो हंड्रेड पॉइंट्स का टारगेट इंट्राडे में बहुत बड़ा हो जाता है। तो वही ट्रेड्स जो हमने चार्ट्स पे डिस्कस किए वो आपको फॉलो करने हैं, और जो लोग पोजिशनल ट्रेड्स बनाते हैं उनके लिए हमने पोजिशनल व्यू ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। लास्ट वीक का पोजिशनल व्यू आप देख ही चुके हैं, इससे ज़्यादा कुछ प्रूव हम मार्केट में कर नहीं सकते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।